Hello friends, welcome to my youtube channel PREMJEET STUDY POINT। तो friends, आज के इस video में ratio and proportion chapter पढ़ाएंगे। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे ratio, ठीक है, ratio. तो friends, ratio को हिंदी में बोलते हैं अनुपात, ठीक है, क्या कहते हैं? अनुपात, ठीक है। और proportion इसको बोलते हैं समानुपात, क्या कहते हैं? तो समानुपात। ये तो हिंदी जान गए, ठीक है। अब हम जानेंगे ratio होता क्या है, ठीक है। तो चलिए friends, सबसे पहले जानते हैं कि ratio होता क्या है। तो friends देखिए, ratio दो या दो से अधिक राशि की तुलना करना ratio कहलाता है, ठीक है। जैसे हम यहाँ लिख दिए थ्री इज टू फोर, ये दो राशि है, ठीक है, और इसके बीच जो हम लोग तुलना करते हैं वही कहलाता है ratio, ठीक है, समझ गए। ये दो राशि है और इस दो राशि के बीच जो हम लोग तुलना करते हैं उसको हम कहते हैं ratio, ठीक है। अब ratio को इस सिंबल से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। ये जो दो डॉट जो है इसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में ratio, ठीक है, और हिंदी में बोलते हैं अनुपात। क्या कहते हैं? अनुपात, समझ गए। अब थर्ड पॉइंट क्या है, ratio को हटाने के लिए किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करना होता है। Ratio को जब हटाना होता है तो वेरिएबल से क्या करते हैं? मल्टीप्लाई। एग्जाम्पल को हम देखते हैं तो फिर हम आपको बताते हैं। चलिए, तो लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, जैसे ratio लिखा हुआ है ए इज टू बी, इसका मतलब होता है ए बाई वी। इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, मतलब ये फ्रैक्शन में भी लिखा जा सकता है, ठीक है। अगर हम लिखते हैं टू इज टू थ्री तो इसका मतलब हुआ टू बाई थ्री, ठीक है। और ये टू बाई थ्री को और अलग तरीके से भी लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ लिखा टू बाई थ्री, इसको हम फोर बाई सिक्स भी लिख सकते हैं, या फिर सिक्स बाई नाइन भी लिख सकते हैं, या एट बाई ट्वेल्व भी लिख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि ये जब काटेंगे आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करेंगे तो टू बाई क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और ratio ऑलवेज सिंपलेस्ट फॉर्म में ही होता है, ठीक है। ये बात आप ध्यान में आपको रखना होगा। चलिए, तो अब हम क्वेश्चन को देखते हैं।
जो एग्जाम्पल में क्वेश्चन दिया हुआ इसको देखते हैं। तो friends देखिए यहाँ दिया हुआ है दो राशि का अनुपात थ्री इज टू फोर है, ठीक है। दो राशि है उसका अनुपात थ्री इज टू फोर दिया हुआ है, जिनका योगफल सेवेंटी है, जिनका योगफल क्या है सेवेंटी है, तो वह संख्या क्या होगी। चलिए अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो friends जैसा कि बताया गया था, आप देख सकते हैं दो राशि, तो चलिए हम दो राशि बना लेते हैं। एक को मान लेते हैं फर्स्ट और सेकंड को, ये फर्स्ट राशि हो गया और ये सेकंड राशि हो गया। दो राशि बोला था, मैंने दो कर दिया। तो फर्स्ट था क्या, आप यहाँ देख सकते हैं थ्री था, तो थ्री लिख देते हैं एच टू, उसके बाद ये है फोर, तो फोर लिख दिए, ठीक है। अब friends हमें Ratio को हटाना है, तभी तो यह संख्या पता चल पाएगा, है ना। तो Ratio के हटाने के लिए हम x से मल्टीप्लाई कर देते हैं इसमें, ठीक है, और x का मान जो निकल के आएगा इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। जैसे कि हम बताए थे Ratio को हटाने के लिए किसी भी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करना होता है, जो कि मैंने यहाँ x से कर दिया, ठीक है, क्योंकि Ratio को मुझे हटाना है तभी तो वह संख्या पता चलेगी। चलिए, तो आपको ये बात समझ में आ गया होगा। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये बताया गया था कि जो दो राशि है इसका योगफल जो होता है सेवेंटी है। दो राशि है जिनको जोड़ने के बाद सेवेंटी होता है योगफल। योगफल इसका मतलब होता है जोड़, क्या होता है, जोड़ होता है, ठीक है। चलिए तो अब हम, अ, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आप ध्यान से समझिएगा, बहुत अच्छी तरह आपको समझ में आ जाएगा। तो friends ये दोनों को बताया गया था जोड़ने के लिए, और जोड़कर कितना होता है सेवेंटी होता है, है ना। यहाँ आप देख रहे हैं सेवेंटी होता है दोनों को जोड़ने के बाद। तो देखते हैं, तो लिख देते हैं three x plus four x, ये दोनों को प्लस करने के बाद कितना होता है सेवेंटी। जैसा क्वेश्चन में बोला उस तरह से हम कर दिए। बोला दो राशि है थ्री इज टू फोर, तो थ्री इज टू फोर मैंने लिख दिया, ठीक है। और दोनों को जोड़ने के बाद सेवेंटी होता है तो सेवेंटी लिख दिए, ठीक है। अब दोनों को जोड़ते हैं तो फोर और थ्री कितना होगा सेवन एक्स, तो सेवन एक्स इक्वल टू कितना होगा सेवेंटी, ठीक है। अब हम इसको x का मान निकालेंगे तो x का मान निकल कर आ जाएगा सेवन से ये टेन टाइम्स में कटेगा तो टेन हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पुट कर देंगे, यहाँ थ्री था इंटू एक्स का मान कितना आया टेन, ठीक है, तो पहला संख्या आपका हो गया थर्टी और दूसरा संख्या फोर इंटू टेन, क्योंकि x का जो वैल्यू है इधर मैं निकाल के कितना लाए थे टेन, तो यहाँ पुट कर दिए, तो ten plus ten into four कितना हो जाएगा फोर्टी। तो पता चल गया आपको दोनों संख्या जो हो गया, एक थर्टी हो गया और दूसरा क्या हो गया फोर्टी हो गया। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। वह संख्या क्या होगी थर्टी और फोर्टी, यही दोनों संख्या होगी। चलिए फ्रेंड्स, तो अब हम Ratio का प्रकार जानते हैं, ठीक है, अनुपात के प्रकार कितने टाइप्स के Ratio होते हैं। तो friends Ratio जो होते हैं वो पांच प्रकार के होते हैं, ठीक है। There are five types of ratio. Ratio कितने प्रकार के होते हैं, फाइव टाइप्स के होते हैं, ठीक है। चलिए तो हम देखते हैं वो पांच टाइप कौन-कौन है। तो फर्स्ट को बोलते हैं friends वर्गानुपात, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं डुप्लीकेट Ratio. क्या कहते हैं, डुप्लीकेट Ratio, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि वर्गानुपात यानी डुप्लीकेट Ratio क्या है। तो friends क्वेश्चन में दिया रहेगा ए इज टू बी और आपको डुप्लीकेट Ratio निकालने के लिए कहा जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, जो दिया रहेगा Ratio उसका स्क्वायर कर देना है। क्या कर देना है, उसका स्क्वायर कर देना है, ठीक है, उसका स्क्वायर कर देंगे, आ जाएगा आपका डुप्लीकेट Ratio, ठीक है। जैसे यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है टू इज टू थ्री, क्या दिया हुआ है टू इज टू थ्री, तो कुछ नहीं करेंगे, यहाँ टू इज टू थ्री दिया हुआ है तो इसको केवल स्क्वायर कर देते हैं। तो टू का स्क्वायर फोर होता है, जो कि मैंने यहाँ लिख दिया हूँ ऑलरेडी पहले से। थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन, बस हो गया। तो किसी भी, अ, Ratio दिया हुआ है और उसका अगर आपको डुप्लीकेट Ratio पूछ रहा है, ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं एक और, अ, एग्जांपल लेता हूँ, <clears throat> यहाँ लिखा हुआ है फोर इज टू फाइव और पूछा जाएगा इसका वर्गानुपात क्या होगा, तो कुछ नहीं करेंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है और फाइव के स्क्वायर कितना होता है ट्वेंटी फाइव, तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से निकाल देंगे। चलिए तो अब हम, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये समझ में आपको आ गया होगा। अब सेकंड क्वेश्चन है friends घना अनुपात, ठीक है, घन अनुपात। तो घनानुपात क्या होता है देखते हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ट्रिप्लिकेट Ratio, ठीक है। तो इसको कुछ नहीं करना है, जो दिया रहेगा ए इज टू बी जो भी Ratio, उसको हम क्या कर देंगे, क्यूब निकाल देंगे, ठीक है। क्या निकाल देंगे, क्यूब। तो जैसे देखिए यहाँ ए इज टू बी दिया हुआ है, ए इज टू बी दिया हुआ है, क्या फोर और फाइव दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, फोर और फाइव। और हमसे पूछा जाएगा, इस तरह से क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा कि ए और बी दिया हुआ है फोर इज टू फाइव, तो आपको ट्रिप्लिकेट Ratio पूछा जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, ये सबका क्यूब निकाल देना है, ठीक है। तो फोर का क्यूब कितना होता है, सिक्सटी फोर, और फाइव का कितना होता है, वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है, समझ गए। तो इस तरह से आपको निकाल देना है। चलिए अब हम थर्ड जानते हैं। तो फ्रेंड्स थर्ड टाइप्स जो होता है वर्ग मूलानुपात, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सब डुप्लीकेट Ratio, ठीक है, वर्ग मूलानुपात जिसको बोलते हैं सब डुप्लीकेट Ratio. तो friends इसमें आपको क्या दिया रहेगा, ए इज टू बी दिया रहेगा, तो आपको कुछ नहीं करना है, उसका स्क्वायर रूट निकाल देना है। जो ए इज टू बी जो दिया रहेगा उसी को स्क्वायर रूट निकाल देना है, बस क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जैसे कि यहाँ एग्जांपल में देखिए, ये आपका एग्जाम्पल है, ये सब जो मैंने बताया हूँ ये सब एग्जाम्पल ही है, तो आप अच्छे से समझिएगा। ये एग्जाम्पल दिया हुआ है फोर इज टू फाइव, और इसका आपसे पूछा जाएगा कि फोर इज टू फाइव दिया हुआ है तो सब डुप्लीकेट Ratio क्या होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो दिया होगा उसका स्क्वायर रूट निकाल देना है, ठीक है। तो फोर का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, टू, और नाइन का कितना हो जाएगा, थ्री। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, जो यहाँ आया टू इज टू थ्री, ये क्या होगा, आंसर हो जाएगा। उसके बाद फोर्थ टाइप्स है घन मूलानुपात। घन मूलानुपात जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सब ट्रिप्लिकेट Ratio, सब ट्रिप्लिकेट Ratio. तो friends इसमें ए इज टू बी के तौर पे दिया हुआ रहेगा, ए इज टू बी दिया हुआ रहेगा, और आपसे पूछा जाएगा सब ट्रिप्लिकेट Ratio, तो इसे आप कैसे निकालेंगे, बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं। इसमें क्या करना है, क्यूब रूट निकाल देना है, ठीक है, क्यूब रूट निकाल देना है। जैसे यहाँ देखिए एट दिया हुआ है तो इसका क्यूब रूट निकाल देंगे, तो देखिए एट का हो जाएगा टू और यहाँ ट्वेंटी सेवन है, इसका कितना हो जाएगा थ्री। बस इसी तरीके से आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए एक टाइप्स और है, उसे भी मैं आपको बता देता हूँ। तो friends अगला टाइप्स जो है अगला टाइप्स है मिश्रित अनुपात, जो लास्ट है, ठीक है, मिश्रित अनुपात जिसको इंग्लिश में बोलते हैं कंपाउंड Ratio. ये आपको ए इज टू बी दिया हुआ रहेगा, सी इज टू डी और ई इज टू एफ, इस तरह से दिया हुआ रहेगा और आपसे पूछा जाएगा कि कंपाउंड Ratio क्या होगा। तो आप कुछ नहीं करेंगे, यहाँ देख रहे हैं ए सी से मल्टीप्लाई हो जाएगा और सी ई से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बी डी से हो जाएगा और डी एफ से हो जाएगा। तो ये जो मल्टीप्लाई करके आएगा ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से हम मिश्रित अनुपात निकालेंगे, ठीक है। तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो ये तो था Ratio का बेसिक। अब हम क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में वो आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए अब आगे देखते हैं। तो friends आइए देखते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ Ratio, Ratio को किस तरह से कंबाइन करते हैं वो अभी मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ देख रहे हैं ए इज टू बी दिया हुआ है, A is to B equal to two is to three और V is to C equal to three is to four. तो पूछ रहा है A is to B is to C क्या होगा। तो friends इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कर, कैसे करते हैं मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा, जो आपको बेटर लगेगा उस तरीके से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए तो मैं आपको बताता हूँ कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो friends पहला जो मेथड है वो मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ लिख देंगे क्या, A is to B, B is to C, यहाँ लिख देंगे A is to B is to C, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आप देखिए ए यहाँ दिया हुआ है टू, तो हम टू लिख देते हैं, और वी दिया हुआ है कितना थ्री, तो हम यहाँ थ्री लिख देते हैं। समझ गए यहाँ तक। उसके बाद आपको क्या करना है, वी यहाँ दिया हुआ है थ्री, तो यहाँ हम थ्री लिख देते हैं, और सी दिया हुआ है फोर, तो सी की जगह पे फोर लिख देते हैं। बस एक बड़ा सा लाइन खींच देना है। friends एक बात आपको ऑलवेज ध्यान दे, रखना है, Ratio को जब भी कंबाइन करना हो तो कुछ ना कुछ सेम देना पड़ेगा, तभी उसको कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ ए इज टू वी दिया हुआ है और वी इज टू सी दिया हुआ है, तो यहाँ एक Ratio सेम होना चाहिए तभी इसको कंबाइन कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताते हैं कैसे सॉल्व करते हैं।
सॉल्व करने से पहले friends यहाँ जो खाली जगह है वहाँ आपको क्या करना है, सर्कल बना देना है। खाली जो जगह है वहाँ आपको क्या करना है, सर्कल बना देना है, ठीक है। और सर्कल बनाने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको अभी बता रहा हूँ। सर्कल बनाने के बाद क्या करना है, जो बगल में जो लिखा हुआ होगा उसको हमको लिख देना है। जो यहाँ थ्री है वो थ्री यहाँ पे आ जाएगा, खाली जगह है वहाँ पे लिख देंगे। यहाँ भी इसके नियर कौन है, ये है, तो इस थ्री को यहाँ लिख देते हैं। उसके बाद आपका काम होगा ये दोनों जो है इसमें मल्टीप्लाई कर देना है, इसमें भी मल्टीप्लाई कर देना है और इसमें भी मल्टीप्लाई कर देना है। मल्टीप्लाई करके नीचे लिख देना है, ठीक है। मल्टीप्लाई करके क्या करना है, लिख देना। तो चलिए हम आपको बताते हैं कितना होगा। उससे पहले इसको इरेज कर देते हैं कि ताकि समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो friends ये थ्री और फोर में आप मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री और फोर में, तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। थ्री फोर जा ट्वेल्व इज टू थ्री थ्री जा हो जाएगा नाइन और टू थ्री जा कितना हो जाएगा सिक्स। क्या ये आंसर हो गया? नहीं friends, अभी ये आंसर नहीं आया है। Ratio को ऑलवेज आपको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना होगा, ठीक है। Ratio जब भी लिखते हैं तो वो सिंपलेस्ट फॉर्म में उसको लिखना पड़ेगा, तभी जाकर वह Ratio होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो आपको इसको एक बार काट देना होगा, सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको कर देना होगा। तो ये किस टेबल से कटेगा, टू से, टू थ्री जा सिक्स, सॉरी थ्री से कटेगा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया two is to three is to four, ठीक है। चलिए अब इसको दूसरा टाइप से बताते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। तो ये आपका तो आंसर हो गया। अब दूसरा टाइप से कैसे इसको इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं मैं अभी आपको बता रहा हूँ। चलिए देखते हैं दूसरे टाइप से कैसे सॉल्व करेंगे। बहुत आसान है, दूसरा मेथड जो है वो बहुत ही ईजी है और इससे भी आसान है। चलिए तो आइए देखते हैं। जैसे कि यहाँ देख रहे हैं ए इज टू बी आपको दिया हुआ है, ए इज टू बी दिया हुआ है टू इज टू थ्री। तो हम लिख देते हैं जो दिया हुआ है उसी को पहले लिख देते हैं, A is to B equal to two is to three लिख दिए। उसके बाद यहाँ दिया हुआ है V is to C equal to three is to four, लिखते रहे V is to C equal to three is to four. अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो friends आपको एक बात ध्यान रखना है, यहाँ we same है, ठीक है, तो यहाँ भी we same होना चाहिए, जो कि आप अच्छी तरह से देखेंगे तो सेम लग रहा है। तो एक तो आपको पता चल गया कि v इक्वल टू कितना हो जाएगा, सॉरी यहाँ सी हो जाएगा, वन मिनट, यहाँ सी हो जाएगा। तो A is to B is to C निकालना है, तो आपको एक तो पता चल गया, एक आपको पता चल चुका है कि वी कितना होगा, तो वी यहाँ आसानी से लिख देते हैं थ्री होगा, तो बी मैं क्यों लिख रहा हूँ, यहाँ थ्री हो जाएगा। अब आपको ये पता करना है कि ए कितना है और सी क्या है। तो ए फ्रेंड्स, जब ये ए है और ये क्या होगा वी, तो ए के जगह पर कितना होगा टू, ठीक है, और यहाँ ये बी था तो सी ये होगा, तो केवल लिख देना है फोर। तो इससे भी इजी तरीके से ये बन गया। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, समझ गए। अब इसी को एक और मेथड से हम बताते हैं, इसी क्वेश्चन को उस तरीके से भी आप बना सकते हैं, उस तरह से सभी तरह के क्वेश्चन को बना सकते हैं। इस तरीके से बनाने के लिए आपको ध्यान रखना होगा बी सेम है और नहीं है तो इसको सेम कर लेंगे और तब डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर इधर वाला इरेज करते हैं और मैं बताता हूँ इसको एक और तरीके से कैसे बना सकते हैं। तो आप देखिए अच्छी तरह से आपको समझ में आना चाहिए। तो तीसरे तरीके से कैसे बनाएंगे, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, अ, दिया हुआ है जो, एक मिनट पहले इरेज कर देता हूँ। तो यहाँ दिया हुआ है ए इज टू वी, कितना दिया हुआ था टू इज टू थ्री, ठीक है। उसके बाद दिया हुआ है V is to C equal to three is to four. इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे बताते हैं। तो friends कुछ नहीं करना है, यहाँ आपको क्या करना है, सबसे पहले टू में थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। क्या करना है, ये दोनों में मल्टीप्लाई करना है। पहले इधर मैं लिख देता हूँ A is to V is to C, तो ये दोनों में मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री टू जा क्या हो जाएगा सिक्स। उसके बाद ये दोनों में फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा नाइन। उसके बाद फोर में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो फोर थ्री जा क्या होगा ट्वेल्व। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है, तो आप काट दीजिए इसको। कैसे काटेंगे, टू थ्री से कटने वाला है तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ऐसे भी आप बना सकते हैं, ठीक है। आपको जो मेथड अच्छा लगा होगा उस तरीके को यूज करके आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ आज जो मैंने आपको बताया वो आपको समझ में अच्छी तरह से आ गया होगा।
अगर आपको थोड़ा सा भी video अच्छा लगा होगा देखने के बाद तो प्लीज़ मेरे video को लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। चलिए friends, तो video को समाप्त करते हैं। अब नेक्स्ट डे दूसरा टाइप इसका लेकर आऊँगा, ठीक है।